इस एग्जाम्पल में हमें पहले चेक करना है कि 1188 एक परफेक्ट क्यूब है या नहीं। अगर नहीं है तो हमें एक स्मॉलेस्ट नेचुरल नंबर फाइंड करना है, जिससे हम इस नंबर को डिवाइड करेंगे तो उसका क्वोशेंट एक परफेक्ट क्यूब बन जाए। तो सबसे पहले हम चेक कर लेते हैं कि ये एक परफेक्ट क्यूब है या नहीं। तो इसको चेक करने के लिए हम इस नंबर का प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे। प्राइम फैक्टराइजेशन में हम नंबर को ऐसे लिखते हैं और फिर उसको डिवाइड करते हैं पहले लीस्ट प्राइम नंबर से विच इज टू. अब ये एक इवन नंबर है तो ये टू से डिविजिबल होगा। अब वन वन एट एट को टू से डिवाइड करेंगे तो हमें मिलेगा टू फाइव ज़ा टेन, वन एट, टू नाइन ज़ा एटीन, एट, टू फोर ज़ा एट, तो हमें मिल गया फाइव नाइन्टी फोर। अब इसको फिर से टू से डिवाइड करेंगे तो ये होगा टू टू ज़ा फोर, टू नाइन ज़ा एटीन, टू सेवन ज़ा फोर्टीन। अब देखो टू नाइन्टी सेवन एक ऑड नंबर है तो ये टू से तो डिविजिबल नहीं होगा, तो हम नेक्स्ट प्राइम नंबर थ्री से चेक करते हैं। अब यहाँ सम ऑफ डिजिट एटीन है तो ये थ्री से डिविजिबल होगा। इसको थ्री से डिवाइड करेंगे तो हमें मिलेगा थ्री नाइन से ट्वेंटी सेवन, थ्री नाइन से ट्वेंटी सेवन। अब नाइन्टी नाइन को थ्री से डिवाइड कर लेंगे तो ये होगा थ्री थ्री से नाइन, थ्री थ्री से नाइन। अब इसको फिर से थ्री से डिवाइड करेंगे तो हमें मिलेगा थ्री वन से थ्री, थ्री वन से थ्री। अब देखो यहाँ आ गया इलेवन और इलेवन एक प्राइम नंबर है तो इलेवन सिर्फ इलेवन से ही डिविजिबल है, तो इसको इलेवन से डिवाइड करेंगे तो हमें मिलेगा इलेवन वन से इलेवन। तो ये हो गए वन वन एट एट के फैक्टर्स। अब हमें पता है कि अगर कोई नंबर एक परफेक्ट क्यूब है तो उसके फैक्टर्स हमेशा ट्रिपलेट्स फॉर्म करते हैं, मतलब थ्री के ग्रुप में होते हैं। तो अब हम चेक करते हैं कि वन वन एट एट के फैक्टर्स ट्रिपलेट्स फॉर्म कर रहे हैं या नहीं। तो देखो ये एक ट्रिपलेट हो गया, पर यहाँ दो ही टू है, थर्ड टू तो है ही नहीं, और यहाँ तो बस एक ही इलेवन है, तो टू और इलेवन ट्रिपलेट नहीं फॉर्म कर रहे हैं, इसीलिए वन वन एट एट एक परफेक्ट क्यूब नहीं होगा। Two and eleven does not occur in triplet, therefore it is not a perfect cube. अब देखो क्वेश्चन में लिखा था अगर ये परफेक्ट क्यूब नहीं है तो हमें एक स्मॉलेस्ट नेचुरल नंबर फाइंड करना है जिससे इसको हम डिवाइड करेंगे तो हमें परफेक्ट क्यूब मिले। अब देखो फैक्टर्स में दो टू एक्स्ट्रा है और एक इलेवन एक्स्ट्रा है, तो अगर इसको हम two into two into eleven से डिवाइड कर दे तो ये तीनों कैंसिल हो जाएंगे, तो हमें एक परफेक्ट क्यूब मिल जाएगा। अब हम राइट को डिवाइड कर रहे हैं तो हमें लेफ्ट को भी डिवाइड करना पड़ेगा। अब देखो अगर two into two into eleven करें तो हमें मिलेगा फोर इंटू इलेवन फोर्टी फोर। तो अब हम दोनों साइड को फोर्टी फोर से डिवाइड करेंगे।
44 से डिवाइड करेंगे तो हमें ये मिल गया। अब यहाँ 11 फोर ज़ा फोर्टी फोर, टू टू ज़ा टू टू कैंसिल, तो यहाँ आ गया three into three into three. और इस साइड को 44 से डिवाइड करेंगे तो पहले 11 से कैंसिल करते हैं, ये होगा 11 वन से 11 0, 11 8 से 88 और ये होगा 11 फोर से 44। अब 4 से डिवाइड करेंगे तो ये होगा फोर टू ज़ा एट, फोर सेवन ज़ा ट्वेंटी एट। तो यहाँ न्यू नंबर आ रहा है 27 जिसके फैक्टर्स आ रहे हैं three into three into three. अब चेक करते हैं ये ट्रिपलेट फॉर्म कर रहे हैं या नहीं इसके फैक्टर्स। तो देखो क्लियरली दिख रहा है यहाँ तीन थ्री है तो ये एक ट्रिपलेट फॉर्म कर रहा है। अब इसके फैक्टर्स ट्रिपलेट फॉर्म कर रहे हैं तो ये एक परफेक्ट क्यूब हो गया। 27 is a perfect cube और लीस्ट नंबर या smallest number to be divided हो गया 44।